हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Kanhaiya, Bikaner, Rajasthan से साइकेट्रिस्ट, मनोचिकित्सक, काउंसलर, सेक्सोलॉजिस्ट और डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के साथ में एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट शेयर कर रहा हूं कि क्यों Depression, एंजाइटी, घबराहट है वो लंबे टाइम तक बनी रहती है। इसका एक मेंटेनेंस फैक्टर है जो मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं। अगर आप बहुत लंबे टाइम से Depression से परेशान हैं, एंजाइटी से परेशान हैं, कंटिन्यूस मेडिसिन ले रहे हैं और उसके बाद भी आप इंप्रूवमेंट फील नहीं कर रहे, जब भी सिचुएशंस होती है वापस आपको घबराहट होने लग जाती है, आपको परेशानी होने लग जाती है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। मैं आपके साथ में एक मेंटेनेंस फैक्टर जिसको ऑल और नन थिंकिंग बोलते हैं, एक डिसफंक्शनल कॉग्निशन है, एक डिसफंक्शनल थॉट है जो आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं, एक ऐसी मिस्टेक जो आप बार-बार करते हैं जिसकी वजह से आप अपने Depression से बाहर नहीं आ पाते। अगर आप इस तरह की प्रॉब्लम से पीड़ित हो तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों, हम लोग 9 और 10 जनवरी 2021 को दिल्ली के अंदर कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी के ऊपर एक लाइव वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, जिसमें हम Depression, एंजाइटी, फोबिया और अपनी पर्सनैलिटी को हम कैसे एक्सप्लोर कर सकते हैं, अपने सबकॉन्शियस माइंड को कैसे रीप्रोग्राम कर सकते हैं, इनके बारे में एक पूरी डिटेल्ड वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, उसके बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं वो मेंटेनेंस फैक्टर जिसकी वजह से Depression, एंजाइटी जो है वो बहुत लंबे टाइम तक बना रहता है। मैं आपके सामने दो रियल केसेस आपके साथ में शेयर कर रहा हूं, डिस्कस कर रहा हूं। पहले इन केसेस को सुने, फिर मैं इसका एनालिसिस आपको बताता हूं कि वो मेंटेनेंस फैक्टर इसमें क्या है। एक महिला जो दिल्ली के अंदर जॉब करती है, एक सॉफ्टवेयर कंपनी के अंदर जॉब करती है, उनकी एज अराउंड 30 ईयर्स है। उन्होंने बहुत मेहनत करके उस जॉब को अचीव किया और जॉब के अंदर आपको पता है जब आप शुरू शुरू में जॉब करते हो, इनिशियली आप वर्क फर्स्ट टाइम जब स्टार्ट करते हो, आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, तो आपको जो बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस फील होता है, वहां पर जो एनवायरनमेंट है वो आपको बहुत ज़्यादा अनईजीनेस सी फील होती है, कि स्ट्रेंजरपन सा फील होता है। जब आप धीरे-धीरे काम करते हो तो आप वहां पर कंफर्टेबल होते चले जाते हो, ईजी होते चले जाते हो। तो उन्होंने नया नया ही ऑफिस ज्वाइन किया था, अब नया नया ऑफिस ज्वाइन किया तो वहां पर जो ऑफिस का एनवायरनमेंट है थोड़ा सा एडवर्स एनवायरनमेंट था। अब वहां पर थोड़ा सा उनको काम का प्रेशर फील हुआ, तो प्रेशर फील हुआ तो उनको बहुत ज़्यादा एंजाइटी होने लग गई, बहुत ज़्यादा घबराहट होने लग गई। तो उसके कारण उनके जो स्टेटमेंट्स खुद को रहते थे वो स्टेटमेंट्स कुछ ऐसे रहते थे कि यार मेरे लिए ये जॉब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर मैंने ये जॉब छोड़ दिया, क्योंकि काम का प्रेशर ज़्यादा है तो मन कई बार ऐसा करता है कि जॉब को छोड़ दूं, और मैंने अगर इस जॉब को छोड़ दिया तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा, मेरी पूरी लाइफ बर्बाद हो जाएगी, इसके लिए मैंने बहुत मेहनत की है, अगर ये जॉब चली गई तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा, मेरे जीने का कोई मतलब नहीं है। ये उनका स्टेटमेंट था। दूसरा केस मैं आपको, अ, शेयर कर रहा हूं। दूसरा केस, एक स्टूडेंट है जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा था और काफी मेहनत से उसने तैयारी की, और जब तैयारी कर रहा था, तो जब रिजल्ट आने वाले दिन थे उसको बहुत ज़्यादा एंजाइटी रहती थी, उसको Depression रहता था और उसके कुछ स्टेटमेंट ऐसे रहते थे कि अगर मेरा इस कंपटीशन में सिलेक्शन नहीं हुआ, अगर मेरे इस कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरे जीने का कोई मतलब नहीं है, मेरी पूरी लाइफ बर्बाद हो जाएगी, मेरा पूरा जीवन किसी काम का नहीं है, मीनिंगलेस है। इस तरह के स्टेटमेंट्स वो खुद को देता था। मतलब जो सेल्फ कन्विंसिंग होती थी, जो भी एडवर्स इवेंट लाइफ में जो आने वाला है उसके अंदर जो सेल्फ कन्विंसिंग होती थी वो कुछ इस तरह की होती थी। एक हस्बैंड है, वो ऑफिस के लिए तैयार हो रहे थे और ऑफिस के लिए तैयार होते थे, पास में जो टेबल है उस टेबल के ऊपर जो कांच का ग्लास रखा हुआ था वो कांच का ग्लास नीचे गिर के टूट गया। तो वाइफ का उसी समय स्टेटमेंट आया, तुम तो हर वक्त मेरा दिमाग खराब करते रहते हो, सुबह सुबह भी तुम्हें चैन नहीं है, तुम पूरे दिन मेरा दिमाग खराब करते रहते हो, ये ग्लास तोड़ दिया तुमने और मेरा दिमाग खराब हो गया, मेरा पूरा दिन बकवास हो गया, तुमने पूरा दिन खराब कर दिया, हमेशा ऐसा करते हो। इस तरह के स्टेटमेंट्स कंटिन्यूअस रहते हैं। ये तीनों ही पर्सन लंबे टाइम से Depression से परेशान है और उनका कंटिन्यूअस स्टेटमेंट्स इस तरह के हैं। दोस्तों ये जो तीनों स्टेटमेंट्स हैं, मतलब एक सिंगल मिस्टेक जब हो जाती है, जैसे फर्स्ट केस के अंदर बताया कि अगर ये जॉब चली गई तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। सेकेंड केस के अंदर कि अगर मेरा कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरे जीवन का कोई मतलब नहीं है। और तीसरा, एक कांच का ग्लास फूटा तुम मेरा पूरा दिन है तुमने बर्बाद कर दिया, पूरे दिन तुम मेरा दिमाग खराब करते रहे। तो ये जो तीनों स्टेटमेंट्स है इनके अंदर एक कॉग्निटिव डिस्टॉर्टेड थॉट है, एक डिस्टॉर्टेड थॉट है। वो थॉट कौन सा है? वो थॉट है ऑल और नन थिंकिंग का। ऑल और नन थिंकिंग का मतलब क्या है? अगर सही है तो पूरी तरीके से ही सही होना चाहिए, मतलब हंड्रेड परसेंट चीजें सही होनी चाहिए। अगर गड़बड़ एक थोड़ी सी भी हो गई ना, मतलब पूरी गड़बड़। जैसे अगर हंड्रेड परसेंट सही है और हंड्रेड में अगर एक परसेंट भी कहीं से भी मिस्टेक हो गई ना, तो नाइंटी नाइन जो सही है वो सही नहीं है, वो भी गलत है। इसको बोलते हैं ऑल और नन थिंकिंग। ऑल और नन थिंकिंग जैसे मैंने पहले एग्जाम्पल में बताया था कि अगर ये जॉब छूट गई तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो गया। भाई पूरा जीवन कहां से बर्बाद हो गया? जॉब ही तो गई है, इसके बाद भी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है, बहुत सारी जॉब्स है जो हम कर सकते हैं आराम से, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमने स्किल एक्वायर किया। जब हमने स्किल एक्वायर किया तो हम कोई से भी जॉब कर सकते हैं, किसी भी तरह का काम हम कर सकते हैं, अपनी जीविका को चला सकते हैं। लेकिन अगर हम इस तरह की थिंकिंग अपनाते हैं कि अगर ये जॉब चली गई तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा, ये बोलते हैं ऑल और नन थिंकिंग। ये एक डिसफंक्शनल कॉग्निशन है। हम अक्सर इस तरह के स्टेटमेंट्स देते रहते हैं। अगर कोई बच्चा गलती करता है, हस्बैंड गलती करता है, वाइफ गलती करता है, ऑफिस में कोई भी एडवर्स माहौल क्रिएट होता है, हम इस तरह के स्टेटमेंट्स देते रहते हैं। सेकंड एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया था कि उसके अंदर अगर मेरा कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरा पूरा जीवन बेकार। अरे भाई एक ही कॉम्पिटेटिव एग्जाम थोड़ी है, बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम से बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है जिनको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। लेकिन अगर हमने इस तरह का स्टेटमेंट दे दिया कि ये अगर नहीं हुआ तो मेरा पूरा जीवन बर्बाद। थर्ड जो एग्जाम्पल, एक कांच का ग्लास फूटा और तुम मेरा पूरा दिन बर्बाद कर दिया, तुम हमेशा मेरा दिमाग खराब कर देते हो। मतलब एक सिंगल नेगेटिव इवेंट और पूरी तरीके से मतलब पूरा दिन खराब। ये जो थिंकिंग पैटर्न है ये ऑल और नन थिंकिंग पैटर्न है। इस तरह का जो थिंकिंग पैटर्न है अक्सर हमारे आसपास कोई भी थोड़ी सी भी एडवर्सिटी, मतलब पूरा दिन बहुत बढ़िया चल रहा होता है लेकिन थोड़ी सी भी एडवर्सिटी मिल जाती है, हमारी लाइफ के अंदर थोड़ी सी भी एडवर्सिटी मिल जाती है तो हम जो अपने आप को उस इवेंट के प्रति अपने आप को जो सेल्फ कन्विंस करते हैं, अपने आप को, अपने आप का जो सेल्फ एनालिसिस है, हमारा जो सेल्फ सजेशन है, ऑटो सजेशन है, वो अगर हम इस तरह का दे रहे हैं कि मेरा तो पूरा दिन बर्बाद हो गया, मेरा तो पूरा दिमाग खराब हो गया, मेरी तो लाइफ का कोई मतलब नहीं है और मेरी जिंदगी पूरी बर्बाद हो गई, अब तो मेरे पास में कोई भी ऑप्शन नहीं रहा, इसको बोलते हैं ऑल और नन थिंकिंग। अगर हम ये ऑल और नन थिंकिंग अपनाते हैं तो इस थिंकिंग की वजह से लाइफ के अंदर जितनी भी पॉसिबल पॉसिबिलिटीज है, जितनी भी अपॉर्चुनिटीज है, उन अपॉर्चुनिटीज के लिए हम अपने आप को प्रिपेयर ही नहीं कर पाते, क्योंकि हमने तो पूरा का पूरा जितनी भी पॉसिबिलिटीज है उन सबको डिनाई कर दिया। और जब आप पॉसिबिलिटीज को डिनाई कर देते तो फिर आप एफर्ट्स किसमें डालोगे, और जब आप एफर्ट्स नहीं डालोगे तो आपको रिजल्ट कहां से मिलेंगे, और जब रिजल्ट नहीं मिलेंगे तो हमारा ये चीज पे ठप्पा पक्का हो जाता है, एक ठप्पा लग जाता है कि जीवन में अब कुछ बचा ही नहीं है। तो इस तरह का कॉग्निशन मत अपनाएं। ये जो कॉग्निशन है, ये जो थॉट प्रोसेस है जो हम अपने आप को कन्विंस करते हैं, अपने आप को बताते हैं किसी भी एडवर्स इवेंट के अंदर, इसको बोलते हैं ऑल और नन थिंकिंग। और इस ऑल और नन थिंकिंग की वजह से हमारा जो Depression है, हमारी जो एंजाइटी है, हमारी जो घबराहट है, वो लगातार बनी रहती है, वो बिल्कुल भी ठीक नहीं हो पाती। दवा की वजह से मेंटेन रहती है, ठीक है, नॉर्मल थोड़ा बहुत अच्छा फील कर रहे होते हो, लेकिन हम इससे क्योर नहीं कर पाते, इससे बाहर नहीं आ पाते। तो अगर आप या आपके घर के अंदर कोई भी इस तरह का थॉट प्रोसेस अपनाता है तो उसको इसके प्रति अवेयर कीजिए कि ये ऑल और नन थिंकिंग है। सिंगल एक एबनॉर्मलिटी होने से, सिंगल एक एडवर्सिटी होने से पूरा जीवन बर्बाद नहीं हो जाता। सिंगल एक एडवर्सिटी होने से जॉब के सारे ऑप्शंस नहीं चले जाते। सिंगल एक कांच का ग्लास टूट जाने से बाकी सारे ग्लास है वो हमारा दिमाग खराब नहीं हो जाता। सिंगल एक इवेंट है, वहां तक अपने आप को स्पेसिफिक रखें, उसको सारी चीजों के अंदर जनरलाइज मत करें। ये चीज आपको लंबे टाइम तक Depression में रखेगी, इससे बाहर नहीं आने देगी। तो अगर आप इस तरह का थॉट प्रोसेस अपनाते हैं तो दोस्तों अपने आप को अवेयर कीजिए, अपने आप को बार-बार एक्सप्लेन कीजिए, बार-बार इस चीज का डिस्प्यूट कीजिए, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी की प्रॉपर प्रैक्टिस कीजिए, कंटिन्यूस डिस्प्यूट कीजिए कि this is the type of all और नन थिंकिंग, और इसी की वजह से मेरा Depression बना हुआ है। मुझे इस चीज के ऊपर वर्कअप करना है, मुझे इस साइकिल को ब्रेक करना है, मुझे लाइफ की जितनी भी पॉसिबिलिटीज है उन सारी पॉसिबिलिटीज को एक्सप्लोर करना है, अपने आप को कहीं पे भी नहीं रोकना, जितनी भी पॉसिबिलिटीज हो सकती है उन सब पॉसिबिलिटीज को प्रॉपर तरीके से एक्सप्लोर करना है। दोस्तों लाइफ बहुत ज्यादा खूबसूरत है, जिंदगी के अंदर असीमित पॉसिबिलिटीज है, असीमित हैप्पीनेस है, वो हमें तभी मिल पाती है जब हमारा थॉट प्रोसेस सही होता है, थॉट प्रोसेस अप्रोप्रिएट होता है। और थॉट प्रोसेस को अप्रोप्रिएट करना ये डिपेंड करता है हमारी पर्सनालिटी के ऊपर, और पर्सनालिटी डिपेंड करती है हमारी हैबिट्स के ऊपर कि हमने किस तरह की अपनी आदतें बना रखी है, और आदतें डिपेंड करती है हमारी प्रैक्टिस के ऊपर कि हमने किस प्रकार के थॉट प्रोसेस की प्रैक्टिस कर रखी है, और प्रैक्टिस इंफॉर्मेशन के ऊपर कि बार-बार हम किस तरह के इंफॉर्मेशन अपने आप को दे रहे हैं। अगर आप अपने आप को बार-बार ये ऑल और नन थिंकिंग वाला इंफॉर्मेशन दे रहे हो, कंटिन्यूस इंफॉर्मेशन दे रहे हो, तो यही इंफॉर्मेशन आपकी क्या बन जाएगी, हैबिट बन जाएगी, यही आपकी पर्सनैलिटी बन जाएगी और फिर यही थॉट प्रोसेस चलता लग जाएगा। और जब यही थॉट प्रोसेस चलने लगेगा तो आपको यही रियल नजर आएगा। कहते हैं ना कि अगर झूठ भी सौ बार बोला जाए तो भी सच नजर आ जाता है। तो अगर हम रॉन्ग लॉजिक की, रॉन्ग थॉट की कंटिन्यूस प्रैक्टिस करते चले जाएंगे तो हमें वो रॉन्ग लॉजिक भी सही नजर आने लग जाएगा, वो हमारा जो रॉन्ग कॉग्निशन है वो भी हमें ठीक नजर आने लग जाएगा। तो इस चीज को करेक्ट करें, इस चीज को सही करें और अपने लाइफ की जितनी भी पॉसिबिलिटीज है उन पॉसिबिलिटीज को प्रॉपर तरीके से एक्सप्लोर करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।